हेलो फेंड्स वेलकुन टो माई चैनल राम टेक्निकल हेल्प सो फिंड्स अगर आप डेल लैप्टॉप यूज कर रहे हैं और यहां पर आपको एक एरर आ रहा है नो बुटेबल डिवाइस जब भी आप अपना लैप्टॉप या डेक्स्टॉप स्टार्ट करते हो तो आपक सारी विडियोज आपको यहां पर मिल जाएंगी चाहिए वो लैप्टॉप डैक्स्टॉप यूट्व या फिर किसी सफ्ट्वेर में किसी भी टाइप का आपको कुसी प्रॉब्लम आ रहे है तो फ्रेंड्स आपको यहां पर हर टाइप का वीड़र मिल जाएगा तो वीडि कर दिया तो मेरा यहां पर सिस्टम बाइस मोड के अंदर आ चुका है ठीक है तो यहां पर आप दियासिक देख पा रहे हो कि यहां पर मेरा जो laptop है यहां पर bias mode के अंदर आ चुका है, यह हम लोग Dell का laptop यूज़ कर रहे हैं, तो आपको यह problem Dell के अंदर fix करना है, यह Dell laptop के लिए problem है, आपको जैसी आपने F2 प्रेस किया, तो आपका जो system है, यहां पर bias के अंदर आ जाएगा, इसके बद आपको क्या करना है, सबसे पहले जो आपको date and time का option दिख रहा है, यहां पर आपको click कर देना है, यहां पर friends आपको जो आपका system का date or time है, वो आपको current date के हिसाब से और current time के हिसाब से रखना है, यह आपको बिल्कुल यहां पर ठीक कर लेना है, आपका date or time, इसके बद आपको क्या करना है, यहां पर system information के अंदर जाना है, system information के अंदर आप देख पा रहे हो कि यहां पर जितने भी आपका hardware इसके अंदर जो लगा है, उसका information आपको यहां पर proper दिख इसके अंदर जो proper लगा हुआ है, ठीक है, तो आपको यहां पर make sure करकर रखना है कि जो आपका system है, उसके अंदर hardware वगड़ा सब proper तरीके से लगी हुई है नहीं हुई है, तो थोड़ा नीचे की तरफ आएंगे, तो यहां पर device information के नीचे, आपको आपका जो hard drive है, यहां प आपको दिखा देगा, ठीक है, इसके आगे primary hard drive के आगे, इसके बाद आपको क्या करना है, यहां पर check हमारा हो गया है कि हमारा hard x अभी यहां पर लगा हुआ है, अगर यहां पर ऊपर वाले में आपका known आता है, जैसे कि आप नीचे देखिए, यहां पर odd device के अंदर known है, अ आपको, आपके system open, जो hardware के पास, hardware वाले के पास जाकर, आपको, जो आपका hard x है, वो यहां तो check करवा लिजिए, या फिर उसको repair करवा के वापस से आपको attach कर देना है, तो यहां पर आप देख लिजिए, कि आपका hard x है, यहां पर अपर लगा हुआ है, यहां आपको make sure करक option है, यहां पर अगर UEFI आपका यहां पर selected है, तो आपको legacy वाला option select कर लेना है, यहां पर मैं legacy वाला option select कर लूँगा, ओके, तो यहां पर जितने भी जो यह option थे, यहां पर highlight हो जाएंगे, ओके, अगर आपका यहां पर legacy वाला option दिखनी रहा आपको, enable ही नहीं होता है, यहां यह option to get out, तो आपको friends यहाँ पर जाना है, boot sequence, secure boot के अंदर, यहाँ पर secure boot के अंदर गए, यहाँ पर secure boot enabled का एक option होगा, यहाँ पर आपको click कर देना, ऊपर वाले के पास, तो यहाँ फैंड सगर आपको, यहां पर enabled है ठीक है तो उसको आपको disabled करके रखना है यह आपको याद रखना है अगर आपका option यहां पर secure boot enabled है तो उसको disabled करके रखना है उसके बाद आपको वापस से boot sequence के अंदर जाना है यहां पर legacy models आपको select करना है यहां पर आपको कुछ options मिलेंगे यहां पर जो आपका first boot device है यहां पर आपको hard X रखना है अगर आपका यहां पर USB या फिर CD-ROM या फिर कोई other option आपको यहां पर है ठीक है तो आपको यहां पर make sure करके रखना है कि आपका जो HDD जो hard X है यहां पर आपको select करके रखना है यहां पर जैसे अगर यहां पर यह डिवाइस ऐसे है ऐसे है आपका तो आप क्या करोगे यहां पर click करना है और यहां पर इसको यह arrow पर click करना है तो इससे क्या होगा जो आपका hardix है, वो first boot पर चला जाएगा, ठीक है, तो आपको याद रखना है कि आपका hardix है, वो first boot होना चाहिए, इसके बाद friends आपको क्या करना है, यहाँ पर advance boot option के अंदर आपको जाना है, यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर click किया, तो यहाँ पर friends अगर आपका यह check box uncheck है, ठी यह आपको याद रखना है, इसके बाद friends आपको क्या करना है, यहाँ पर system configuration का एक option है, यहाँ पर जाना है आपको, इसके बाद आपको क्या करना है, साटा operations का एक option मिलेगा, आपको यहाँ पर click कर देना है, इसके बाद friends आपको जो AHCI का option है, यह आपको select करना है, अगर यहा वाला option ही आपका यहां पर select होना चाहिए ठीक है और यहां पर आपको यह information आपको यहां पर set कर लेना है ठीक है इसके बाद आपको क्या करना है यहां पर नीचे की तरफ एक apply का बटन होगा यहां पर click कर देना है और उसको ok कर देना है इसके बाद आपको क्या करना है यहां पर exit बटन पर click कर देना है तो इससे क्या होगा जो आपका system है वो एक बार restart हो जाएगा और जो आपका login के टाइम पर आपको जो error आ रहा था वो अभी नहीं आना चाहिए तो friends यहां पर आप देख पार हो कि जो हम लोगों को error आ रहा था हमारा starting के time पर वो अभी नहीं आया है जो F2 दबाने के लिए प्रेस करने के लिए जो आपसे पूछ रहा था अभी वो यहां पर नहीं पूछ रहा है So friends, I hope आप समझ गए होगे कि अगर आपको यह problem खी करना है आपके laptop के अंदर वो कैसे करना है अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा और helpful लगए और इस चे आपको कुछ मदद मिला है Please subscribe my channel वीडियो को लाइक करना, share करना और बैल आइकन दुबारा ना भोलेगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूटॉप पर अप्लोड करूँ उसका notification आप तक पहुंच जाए Thank you so much